कि सात्यों मैं हूँ आपका दोस्त थितेंद कुमार मैं गौवर्मेंट फ् catch साथियों किसी तरह की वायरी या दिक्कत है मेडिसन से सम्मंदित कोई सला लेनी है आप हमें कॉल भी कर सकते हैं साथियों आज हम आपको रिव्यू करेंगे कि अनजीर के बारे में अनजीर के फाइदे बताएंगे यौन वर्धक सक्ती या यौन सक्ती वर्धक इसको कह सकते हैं पुरुसों के लिए अंजीर की खाने के फाइदे बहुत हैं साथियों आज कल होता क्या है कि पुरुसों में भाग दौर की लाइप में क्या होता है कि पार्टनर के पती जारा देर आनंद लेना चाहते हैं नहीं ले पाते हैं साथी साथ जिनको erectile dysfunction की समस्या होती है सीगर पतन और जल्दी खलास हो जाते हैं तो उस समस्या को भी ये दूर करता है साथियों इन सभी समस्याओं के लिए क्या होता है कि बहुत सी जो है मार्केट में एलोपैथिक टाबलेट्स आती है जैसे वियाग्रा है सिंदनाफिल साइट्रेट आता है माइन फोर्स है ये क्या होता है कि ये आपको तुरंत एक्दम ताकत देंगी इरक्षन रहेगा लेकिन बाद में इसके बहुत जादा साइड़ इफेक्ट होंगे जैसे कि आपको क्या होगा कि स्वेटिंग बहुत होगी पसीना बहुत होगा नोजिय वॉंटिं टाइब पै लगेगा साथिसथिक्षार क्या होगा कि जंजनाहट रहेगी हार पैरों में और जो है क्या होगा कि है सर में दर्द होगा डिजिनेश चक्कर टाइप का लगेगा तो इस तरह के बहुं से साइड इफेक्ट होते हैं तब ही पुरुस लेते हैं लेकिन यह क्या होता है कि लांग टर्म सुल्यूशन नहीं होता है साथियों अगर अंजीर रेगुलर इस्तम तो आपके पुर्साथ को निकारता है साथी साथ इस तरह की वियादगरा ये सब टैबलेट आपको लेने की जरूरत नहीं है तो साथ में आज हम डिसकस करेंगे कि अंजीर है क्या इसके बारे में जो इंग्लिस में हम इसको फिक भी कहते हैं इसके बारे में रिविव करेंगे सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन अंजीर में क्या क्या पाया जाता है यूजर्स बेनिफीट की बात करेंगे डूजर्स की बात करेंगे कैसे इस्तमाल करना है safety information है और यह जो है कितना खाना चाहिए इसके बारे में बात करें साथियों अंजीर जो है क्या होता है soluble dietary fibers है अंजीर साथियों जैसा कि चीतर में आपको दिख रहा होगा और मार्केट में आसानी से मिलता है और यह कभी भी खराब नहीं होता है एक तरह से इसको खानीच आपकाई सकते हो और इसमें क्या होता है कि बहुत तरह कि खानीच भी प्रचूर मातरा में मिलते हैं बड़ इसके अंदर कैलोरी बहुत काम होती है अंजीर में क्या होता है कि कारोटीन होते हैं जैसे कि इस संसीर अमीनो आइसिड होते हैं साथियों B-complex इसमें विटामिन होते हैं, पैंटोथिनेट होता है, जैसे कि पारिडॉक्सिन होता है, नायसीन होता है, फोलेट होता है अंजीर साथियों ड्राइफ रूट्स में आता है, मार्केट में आपको असानी से मिल जाएगा और इसको खाने से जो है क्या होता है कि चुस्ती, दुरुस्ती, स्फूर्ती हमें साथ बनी दहेगी अंजीर के बहुत फाइदे हैं, जैसे कि महिला पूरुस कोई भी खा सकता है अंजीर में उच मातरा में फाइबर होता है, जो प्रोबायोटी का भी काम करता है कहने का मतलब है पेट को आपको ठीक रखेगा, आपको किसी तरह की गैस नहीं बनेगी साथी साथ पेट में जो है कब जैसी डेटी की समस्या उसको भी दूर करेगा और साथी साथी क्या करता है, मन को जो है नरम करने का काम करता है, साफ करने का काम करता है जिनको होता गया समस्या होती है साथी साथी ये क्या करता है कि कैलिसियम फासफोरस इसके अंदर होता है जो हड्डियों को बहुत ही मजभूत बनाता है और साथी साथ क्या होता है कि नूट्रीशन देने का काम करता है नौरिस करने का काम करता है अंजीर क्या करता है ब्लड पेसर को भी मेंटेन करता है और यह क्या होता है कि इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को भी मेंटेन करता है क्योंकि इसके अंदर पोटेसियम होता है साथियों इसकीन को हमेशा वेट रखता है और इसकीन को जो है पोसर देने का काम करता है और साथी साथ क्या होता है कि इसकीन के सेल्स को जो है रिपियर करने का काम करता है साथी साथ ये वेट मैनेजमेंट करता है जो मोटे लोग होते हैं उनका fat cholesterol को जो है muscles में convert करता है और weight loss में भी बहुत सहायक है और heart को जो है ये healthy रखता है और ये क्या करता है pregnant woman के लिए बहुत ही अच्छा है और ये ताकत देने का काम करता है साथी साथ ये पूल्सों में जो है sexual जो problem होती है उस समस्या को दूर करता है साथी साथ इसमें क्या होता है कि calcium, magnesium, phosphorus, protein, fiber, omega-3, omega-6 होता है vitamins होते हैं, minerals होते हैं इस वज़ा से क्या होता है कि जिन पूल्सों के अंदर erectile dysfunction की समस्या होती है और market से वो भरभर के viagra type की tabletे बहुत खाते हैं उसमें क्या होता है कि 10 से 15 मिनट का erection तनाव आता है उसके बाद समस्या वहीं की वहीं बनी रहती है और धेर सारे सरीर पे side effect आ जाते हैं इसको खाने से क्या होता है कि समस्या दूर होगी तनाव जल्दी आएगा और ज़्यादा देर तक रहेगा circulation को बढ़ाता है और साथी साथी क्या होता है कि zinc होता है इसके अंदर और जो है उसकी वज़ा से male में sperm count बहुत ज़्यादा बढ़ते है सुकराणों की संखा बहुत ज़्यादा बढ़ती है साथी साथी टेस्टोष्टिरान को जो है बनाने में बहुत ही मादद का है और यह क्या करता है कि मतलब लिवडो होने के लिए बहुत ज़्यादा response करता है साथी साथ जो है यह response बढ़ाता है पार्टनर के पती ज़्यादा देर तक आनन्द लेने का आपको response मुलेगा male fertility कहने का मतलब है चिन पूरुसों के अंदर पूरुस बांजपन की सिकायत आने लगती है तो यह पूरुस बांजपन की समस्या को दूर करता है और male fertility बढ़ाता है साथी साथ जो है प्रोस्टेट को भी यह ठी करने का काम बढ़ता है साथीों बहुत ज़्यादा फाइदे है अंजीर को हमेशा जो है आप अपने किचन में अपने फ्रिज में रखें और तीन से पांच पीस मिनिमम इसको जो है सुबे साम खा सकते है अब साथीों डोजेश की बात करेंगे कैसे इस्तमाल करना है तो साथीों एक तो यह है कि आप इसको जो है बहुत कम मातरा में पानी लें तीन से पांच जैसा आप खा सकें ये बोडि पर डिपेंड होता है कितना आप डाइजेश्ट कर सकते हैं तीन पीस भी भवह सफिसेंट हैं तीन पीस को जो है आदी कब पानी में डुबो दें ताकि पानी सारा एपजार हो जाए और उसके बाद जो है इसको जो है आप डारेक्टली खा सकते हैं otherwise इसको जो है गुनगुने दूद में मैस कर देंगे और उसको दूद को जो है पी सकते हैं इसी तरह से सुबे साम निरंतर खाएंगे अंजीर और आप जो है एक दम चोस्ती और फोर्ती और सरीर में उर्जा भरने का काम ये कर लेगा तो साथियों अंजीर के बारे में आज हमने डिसकस करा वीडियो कैसा लगा नेक्स्ट किस टापिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके जरूर बताएगा इसीक साथ विराम देंगे साथियों नमस्कार